दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक न्यूज़ अपडेट जिसमें कि मैं आपको बताने वाला हूँ कि एक पर्टिकुलर सीएनजी की गाड़ी पर बहुत अच्छे DISCOUNT आपको देखने को मिल रहे हैं, जो एक बहुत रिलायबल कंपनी से आती है, एक बहुत रिलायबल इंजन के साथ में आती है और ये गाड़ी SEDAN फॉर्म फैक्टर में आपको देखने को मिलती है। काफी खूबसूरत लगती है ये गाड़ी और इसके डिजाइन और इंटीरियर्स मुझे पर्सनली बहुत पसंद है और ये काफी इसको एलिगेंट भी बनाते हैं। दोस्तों, इस गाड़ी में एक बहुत अच्छा अपडेट ये है कि अब ये गाड़ी आपको छह एयरबैग्स के साथ में देखने को मिलती है। मैं आपसे बात कर रहा हूँ HYUNDAI Aura की और यहाँ पर ये गाड़ी आपको सीएनजी वेरिएंट में भी ऑफर की जाती है। अगर आप एक सीएनजी गाड़ी का लेने का प्लान कर रहे हैं तो ये आपके लिए एक बहुत अच्छा टाइम और मौका है। अगर आप एक SEDAN गाड़ी का प्लान कर रहे हैं, यहाँ पर इस गाड़ी में आपको अच्छे खासे DISCOUNT देखने को मिल रहे हैं और इस गाड़ी का जो डायरेक्ट कॉम्पिटिशन है वो आपका मारुति सुजुकी स्विफ्ट डिजायर से हो जाता है। दोनों ही आपकी कॉम्पैक्ट SEDAN स्पेस में आपको देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर इस गाड़ी पर मैक्सिमम DISCOUNT थर्टी थ्री थाउजेंड का है और यहाँ पर जिसमें बीस हजार रुपए का आपका कैश DISCOUNT है जो कि डायरेक्ट DISCOUNT हो जाएगा, दस हजार रुपए का आपका एक्सचेंज बोनस है और कॉर्पोरेट DISCOUNT आपको तीन हजार रुपए तक का देखने को यहाँ पर मिल रहा है। ये जो ऑफर्स हैं ये रीजन के हिसाब से डिपेंड कर सकते हैं और उसके साथ साथ dealership, variant, colour, other factors पर भी डिपेंडेंट हो सकते हैं। यहाँ पर ये सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट SEDAN आपकी छह एयरबैग्स के साथ में आती है जो कि standard across all the variants हैं। इससे पहले Hyundai में Exter, i twenty, i twenty N line, Verna, Creta, Alcazar, Tucson, Kona electric और आयोनिक फाइव भी आपकी सिक्स एयरबैग्स के साथ में आती थी। और अभी कंट्री में जिस तरीके से लोगों का झुकाव एक सेफ कार की तरफ, एक सिक्स एयरबैग कार की तरफ होता जा रहा है, उसको देखते हुए Hyundai ने भी ये डिसीजन लिया कि हमें इस गाड़ी में ये सेफ्टी नॉर्म फॉलो करना चाहिए और उन्होंने इस गाड़ी के साथ में ये मैंडेटरी किया है इसके पोर्टफोलियो में। इस गाड़ी में आपको दो पावर ट्रेन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें कि एक आपका 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन है जो कि आपका नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है, जो फोर सिलेंडर इंजन आता है, जो 82 bhp की पावर और 114 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क जनरेट करता है पेट्रोल मोड में। और यही इंजन आपका सीएनजी में 68 bhp की पावर और 95 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क जनरेट करता है। इस गाड़ी में आपको 5 स्पीड मैनुअल और 5 स्पीड एएमटी यूनिट देखने को मिल जाता है और ये गाड़ी आपकी सीएनजी में सिर्फ मैनुअल गियर बॉक्स के साथ में आती है। दोस्तों, इस गाड़ी में जो वेरिएंट्स आपको देखने को मिलते हैं तो ये गाड़ी आपकी पेट्रोल में, सीएनजी में, मैनुअल और ऑटोमेटिक वेरिएंट्स में आती है। और यहाँ पर आपके वेरिएंट्स जो शुरू होते हैं वो छह लाख चवालीस हजार रुपए एक शोरूम से स्टार्ट होकर आपके नौ लाख रुपए एक शोरूम तक जाते हैं। दोस्तों, अगर आप एक बजट फ्रेंडली गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं और कहीं ना कहीं आप चाहते हैं सीएनजी SEDAN लेना जो कि काफी ज्यादा देखने में सुंदर हो और बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव भी लगे, तो ये आपके लिए एक अच्छा ऑफर हो सकता है, जहां पर कि आपको तैंतीस हजार रुपए की छूट डायरेक्टली इस गाड़ी पर देखने को मिल रही है। अगर मैं सीएनजी स्पेसिफिक की बात करूं तो ये गाड़ी आपको एस वेरिएंट और एस एक्स वेरिएंट में देखने को मिल जाती है, जिनमें पिछहत्तर हजार रुपए का आपको दोनों में डिफरेंस देखने को मिलता है। मैं इस दोनों के वेरिएंट के भी कंपैरिजन करूंगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपके लिए एस वेरिएंट लेना या फिर एस एक्स वेरिएंट लेना, दोनों में से कौन सा ज्यादा फायदे का सौदा हो सकता है। दोस्तों, अगर आप एक नई गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं और आप कंफ्यूज हैं कि आपको किस गाड़ी के लिए जाना चाहिए, you can discuss it with our car consultancy. जो इस वक्त नंबर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, आप उस पर व्हाट्सएप के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। And this is a paid service and we have kept the charges to a very minimum. Thank you so much for watching this video. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।